नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अटेंशन सीरीज के आज के इस चौथे एपिसोड में हम देखेंगे कि किस तरह की चीज़ों पर हमें अपना अटेंशन और प्रकारांतर से टाइम और एनर्जी इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए और इस बेल आइकॉन को दबाइए। दोस्तों, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं। मान लीजिए कि आपके पास चॉइस है कि आप या तो टॉप के क्रिकेटर बन सकते हैं या मीडियोकर सिंगर बन सकते हैं, तो आप क्या बनना चाहेंगे? या इसी तरह टॉप के कॉरपोरेट एम्प्लॉय या मीडियोकर बिजनेसमैन, क्या बनना चाहेंगे? या फिर टॉप के सोल्जर या मीडियोकर लेवल का गवर्नमेंट ऑफिशियल, क्या बनना चाहेंगे आप? हम में से ज़्यादातर लोग टॉप पर होना पसंद करेंगे एज कंपेयर टू बीच में कहीं होने पर, क्योंकि हम सभी ये इंट्यूटिवली समझते हैं कि किसी भी फील्ड में टॉप पर होने में रिवॉर्ड्स बहुत ज़्यादा होते हैं एज कंपेयर टू किसी और फील्ड में मिडिल में होने पर। अब आप कहेंगे कि हम में से हर आदमी तो टॉप पे पहुंच नहीं सकता, और बात सही है, हर आदमी टॉप पर इसलिए नहीं पहुंच सकता क्योंकि top by definition limited access है, उसको टॉप कहते ही इसलिए है क्योंकि बहुत सारे लोग पहुंच नहीं सकते। लेकिन यहाँ टॉप का मतलब टॉप नंबर वन या नंबर टू या नंबर टेन होना नहीं है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि अगर आप टॉप फिफ्टी परसेंट में हैं किसी फील्ड में तो आपके रिवॉर्ड्स ज़्यादा होते हैं एज कंपेयर टू जब आप बॉटम फिफ्टी परसेंट में होते हैं। टॉप थर्टी परसेंट में है तो आपके रिवॉर्ड ज़्यादा हैं। अगर आप बॉटम सेवेंटी परसेंट में है, टॉप ट्वेंटी परसेंट में है तो बॉटम एट्टी परसेंट से रिवॉर्ड ज़्यादा होते हैं। यानी जितना आप टॉप के नज़दीक पहुंचते जाते हैं, जितना आगे बढ़ते चले जाते हैं, उतने आपके रिवॉर्ड्स बढ़ते चले जाते हैं। जैसे क्रिकेट का एग्जांपल लेते हैं, अगर आप बैट्समैन बनना चाहते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आप सचिन तेंदुलकर या ब्रायन लारा ही बने। आप अगर आईपीएल लेवल पे भी अच्छी बैटिंग कर लेते हैं तो आपको काफ़ी रिवॉर्ड्स मिलते हैं। यानी किसी भी फील्ड में टॉप का मतलब नंबर वन नहीं है, किसी भी फील्ड में अगर आप बाकियों से अच्छा कर रहे हैं, बाकियों से आगे जा पा रहे हैं, टॉप टेन परसेंट में है, टॉप ट्वेंटी परसेंट में है, टॉप थर्टी परसेंट में है, उसके बहुत ज़्यादा रिवॉर्ड्स हैं एज कंपेयर टू अगर आप बॉटम फिफ्टी सिक्सटी परसेंट में या बॉटम फोर्टी परसेंट में लाई करते हैं उसके मुकाबले। यानी ये समझना काफ़ी आसान है कि अपने फील्ड में टॉप पर भले ही आप ना पहुंचे, टॉप के जितना नज़दीक रहेंगे उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा है। और अब इस चीज़ को अपने ओरिजिनल सवाल से कनेक्ट करते हैं। हमारा ओरिजिनल सवाल क्या था? ओरिजिनल सवाल ये था कि भाई किस फील्ड में हमें अपना अटेंशन, टाइम और एनर्जी इन्वेस्ट करना चाहिए। जाहिर सी बात है हमें उस फील्ड में अपना अटेंशन, टाइम और एनर्जी डालना चाहिए जिस फील्ड में हमें टॉप या टॉप के नज़दीक पहुंचने की मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी हो। अब ये किस तरह के फील्ड होंगे, इसको समझने के लिए एक छोटा सा थॉट एक्सपेरिमेंट करते हैं। मान लीजिए कि आप हिरन हैं तो किस तरह के खेल में आपकी टॉप पर या टॉप के नज़दीक पहुँचने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा होगी? जाहिर सी बात है, ऐसे खेल जहाँ पे आपको दौड़ना पड़ता है, यानी अगर रेस टाइप की चीज़ें हैं और आप हिरन हैं तो अच्छी खासी प्रोबेबिलिटी है कि आप या तो टॉप पर होंगे या टॉप के काफ़ी नज़दीक होंगे। या फिर अगर आप हाथी हैं तो इस तरह के खेल जिसमें किसी भारी चीज़ को धक्का देने की या खींचने की या वज़न उठाने की ज़रूरत पड़ती है, उस तरह के खेलों में आप या तो टॉप पर पहुंचेंगे या टॉप के नज़दीक पहुँचने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगी। इसी तरीके से अगर आप मछली हैं तो आप स्विमिंग में ज़्यादा आगे तक जाएँगे, टॉप पर पहुँच सकते हैं। अगर आप ईगल हैं, चील हैं, तो आप उड़ने वाले कॉम्पिटिशन्स में आगे तक जाएँगे, टॉप पर पहुँच सकते हैं। इन सारे एग्जाम्पल्स में कॉमन क्या है? अगर ध्यान से देखेंगे तो पाएँगे कि इन चारों एग्जाम्पल्स में एक ही चीज़ कॉमन है, और वो कॉमन चीज़ है unfair advantage. हिरन को दौड़ने में गाय, भैंस और बाकी जानवरों के मुकाबले unfair advantage है, और उसी तरीके से हाथी को वजन उठाने के मामले में unfair advantage है, मछली को तैरने में unfair advantage है, चील को उड़ने में unfair advantage है। यानी जिस फील्ड में मुझे आपके मुकाबले unfair advantage है, जाहिर है कि उस फील्ड में इस बात की संभावना बहुत ज्यादा है कि मैं आपको हरा दूँगा और लोगों को हरा दूँगा और मैं टॉप या टॉप के नजदीक पहुँच जाऊँगा। सिंपल सी चीज है कि मेरे लिए अपना अटेंशन और टाइम उसी फील्ड में डालना समझदारी है जिस फील्ड में मुझे unfair advantage है। और अब देखते हैं कि यह unfair advantage आता कहाँ से है। इनमें पहली चीज है स्किल, जिसको Charlie munger और Warren Buffett circle of competence भी कहते हैं। Circle of competence का मतलब है कि वो लिमिटेड एरिया जिसमें आप बाकी लोगों के मुकाबले ज्यादा स्किल्ड हैं, बाकी लोगों के मुकाबले बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, और उस काम को दूसरों के मुकाबले आप ज्यादा अच्छा कर इसलिए पाते हैं क्योंकि अपने पीछे के सालों में आपने उस काम को कई बार किया है। उस काम को करने में जो skills की जरूरत पड़ती है उन skills को आपने बार-बार काफी लंबे समय तक यूज किया है। आमतौर पे माना यह जाता है कि किसी भी स्किल को बिल्ड करने के लिए आपको दस हज़ार घंटों की जरूरत पड़ती है। अब जो अपने पीछे के सालों में जो काम मैंने दस हज़ार घंटों तक किया है या जिस काम की मैंने स्किल बिल्ड कर ली है दस हज़ार घंटों तक, जाहिर सी बात है कि वो काम मैं आपसे और आपसे और आपसे और आपसे और आस पड़ोस के हजारों लोगों से ज्यादा अच्छा कर पा रहा हूँगा। और जाहिर सी बात है कि उस काम को जिसको मैं अपने पीछे के सालों में दस हज़ार घंटों तक कर चुका हूं, उस काम को करने में मुझे बाकियों के मुकाबले unfair advantage होगा और वो काम मेरे circle of competence में आता होगा। यानी unfair advantage का एक बड़ा सोर्स है आपकी skills, और आपकी स्किल का मतलब है वो काम जो आप आज से पहले करीब दस हज़ार घंटों तक कर चुके हैं। अब आप कहेंगे कि मैंने तो कोई भी काम दस हज़ार घंटों तक नहीं किया, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, दस हज़ार नहीं तो पाँच हज़ार, छह हज़ार, 2000 घंटों तक। आप ड्रिफ्ट समझ रहे होंगे। पॉइंट यह है कि जो काम आप बहुत ज़्यादा समय लगा चुके हैं जिस काम के ऊपर, उस काम में आपकी स्किल है, बाकी कामों में आपकी स्किल नहीं होगी। और यहाँ circle of competence में हम टैलेंट या पैशन वगैरह की बात नहीं कर रहे हैं। देखिए, हमारी और आपकी अपने आप को गुमराह करने की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए जब भी हम इस स्किल वाले सवाल का या circle of competence वाले सवाल का जवाब देने जाएं तो मेरी बड़ी स्ट्रांग सलाह यह है कि हम टैलेंट या पैशन के ऊपर न जा करके हम ये देखें कि कौन से काम में मैंने बहुत ज़्यादा समय बिताया है, कौन से काम में मैं सबसे ज़्यादा घंटे लगा चुका हूँ। वो काम ऐसा काम होगा जहां पर आपको डेफिनेटली बाकियों के मुकाबले unfair advantage होगा। और unfair advantage का अगला बड़ा सोर्स हो सकते हैं लोग, ऐसे लोग जिनके ऊपर आप भरोसा करते हैं, जिनके साथ आपकी complementary skills हैं और जिनके साथ आप टीम अप करके बड़ा अच्छा काम कर सकते हैं। अगर ऐसे लोगों के साथ आप टीम अप करते हैं और एक और एक ग्यारह हो जाते हैं तो वहां से भी आपको बड़ा अच्छा, बड़ा स्ट्रॉन्ग unfair advantage मिल सकता है। और unfair advantage का तीसरा सोर्स होंगे आपके रिसोर्सेज, यानी जिसमें आपका मॉनेटरी एसेट्स आ जाएंगे, आपका पैसा आ जाएगा या और ऐसी चीज़ें आ जाएंगी जो पैसे में कन्वर्ट की जा सकती हैं, वो भी आपके लिए unfair advantage का सोर्स हो सकती हैं। Unfair advantage का चौथा सोर्स हो सकता है आपकी सोशल कैपिटल या आपकी रेप्यूटेशन। पॉलिटिक्स या बॉलीवुड में ये हमें बड़े आराम से देखने को मिलता है कि अगर आपसे जुड़े लोगों की, आपके फैमिली वालों की ऑलरेडी एक रेप्यूटेशन है तो वहाँ पे आपको अच्छा खासा unfair advantage मिल जाता है। ध्यान दीजिए कि unfair advantage के जो ये चार सोर्सेज हैं, इनमें आपके लोग, पैसा और सोशल कैपिटल, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा क्रिटिकल नहीं होती हैं। आजकल एक तो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बहुत कम हो गया है, दूसरा कनेक्टिविटी इतनी ज़्यादा है, बहुत सारे तरीके हैं कि हम एक दूसरे को जान सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं। तो अक्सर क्या होता है कि लोग, पैसा और सोशल कैपिटल आप बिल्ड कर लेते हैं। इसलिए जब भी आप ये सोचने जाएं कि किस फील्ड में मैं अपना अटेंशन, टाइम या एनर्जी दूं, तो वहां पर आप इस स्किल वाले सवाल को या circle of competence वाले क्वेश्चन को, इसको काफ़ी ध्यान से इसके बारे में सोचें और इसका एक अच्छा जवाब ढूंढने की कोशिश करें। किस फील्ड में मैं स्किल्ड हूं, कौन सा ऐसा काम है जो मैं बाकियों से बहुत अच्छा कर सकता हूं, कौन सा ऐसा काम है जिसको करते समय मैंने पर्याप्त घंटे दिए हुए हैं, दस हज़ार के जितना नज़दीक आ सकता हूं उतना अच्छा है। ध्यान रखिए कि आपकी स्किल या आपका circle of competence ही आपके unfair advantage का सबसे बड़ा सोर्स है और समझदारी इसी में है कि हम अपना अटेंशन, खासतौर से अटेंशन बाय चॉइस वाला अटेंशन, ऐसे फील्ड में दें जहां पर हमें बाकियों के मुकाबले unfair advantage है। आज के एपिसोड में इतना ही। अटेंशन सीरीज के पांचवें एपिसोड में हम ये देखेंगे कि अटेंशन के बारे में हमारी जो बुरी आदतें पड़ जाती हैं उनको कैसे सॉल्व किया जाए। अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर करिए, लाइक और कमेंट करिए, और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और इस बेल आइकॉन को दबाइए। जल्दी ही मिलते हैं एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।